我，我们只是。
下了深刻的印象。
Welcome back rockers, स्वागत है आपका स्वीट कॉम्बैट के अगले पार्ट में। अगर आप हमारे channel पर नए हैं और अगर आपने पुराने एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो दोस्तों पहले उन एपिसोड्स को देखिए, तभी आपको ये अच्छी सी Story समझ में आएगी। तो इस एपिसोड की शुरुआत में बयूनो के होटल को दिखाते हैं। उसकी माँ कहती है कि कल जो लड़की मिंगटैन के साथ यहाँ आई थी वो तुम्हें बहुत पसंद है ना? मम्मी आपको कैसे पता चला? माँ तुम बहुत ही स्वीट हो। बेटा मैं इस होटल में कई कपल्स को देखती हूँ, उनका बिहेवियर देखकर मुझे पता चल जाता है कि वो लोग सच में प्यार करते हैं या यूं ही टाइम पास कर रहे हैं। कल मिंगटैन और वो लड़की यहाँ आए थे ना, तो उनको देखते ही मुझे पता चल गया था कि वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। उनकी आंखों में ये साफ साफ नजर आ रहा था। लेकिन बयूनो कहता है कि मम्मी ऐसा कुछ भी नहीं है, फैंग्यू मिंगटैन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती क्योंकि वो तो किसी से ठीक से बात भी नहीं करता। लेकिन मेरी और फैंग्यू की जोड़ी खूब रहेगी ना, है ना माँ? हम दोनों तो एकदम मेड फॉर ईच अदर बने हैं। अरे सुन बेटा, दिन में सपने देखना छोड़ ले और काम पे जा, ये कहकर उसकी माँ चली जाती है। अब अगले शॉट में मिंगटैन को दिखाते हैं जो टूर्नामेंट के बारे में डिटेल्स देखने लगता है। वो देखता है कि इस रिंग के अंदर फाइट करना होता है और इसमें किसी भी तरह के पंचेस अलाउड नहीं है। अब ये सब देखकर वो जरा डर जाता है। तब मिया और जाओमी आकर कहती हैं कि तुम घबराओ मत, वैसे तो तुम बहुत तेज भागते हो, इसलिए तुम्हारा वो स्टेमिना यूज करके तुम अपोनेंट को लगातार डोज कर सकते हो और जब वो थक जाएगा तो तुम उस पर अटैक करना शुरू कर देना और हम तुम्हें इस बारे में ट्रेनिंग भी देंगे, तुम टेंशन मत लो। और अब इस तरह ट्रिक्स बताने के बाद उन दोनों में फाइटिंग शुरू हो जाती है। एक कहती है मैं मिंगटैन को ट्रेन करूंगी और दूसरी कहती है नहीं नहीं मैं ही मिंगटैन को ट्रेन करूंगी। लेकिन मिंगटैन इस तरह के ट्रिक्स यूज करके नहीं जीतना चाहता, वो एकदम प्रॉपर बॉक्सिंग करना चाहता है जो एकदम फेयर हो। अब दिखाते हैं तो मिंगटैन के भाई और बहन कराटे क्लास में होते हैं। छोटू बहुत ही अच्छी तरह से ट्रेन हो रहा होता है। उसका मास्टर कहता है तुम तो बहुत ही टैलेंटेड हो। वो कहता है कि मैं भी अपने भाई की तरह जेंगजी स्पोर्ट्स कॉलेज को ही ज्वाइन करूंगा और यही मेरा लक्ष्य है। और ये कहकर वो वापस प्रैक्टिस करने लगता है। तभी एक लड़का आकर छोटू से कहता है कि उस कॉलेज में ज्वाइन करना कोई मामूली बात नहीं है, वहां मुझे एडमिशन दिलवाने के लिए तो मेरे पापा ने अभी से मेरे लिए एक पर्सनल ट्रेनर अरेंज किया है, तुम्हारे पास तो ट्रेनर भी नहीं है, फिर तुम जेंगजी कॉलेज कैसे जा सकते हो? अब छोटू कहता है कि मैं तो उस कॉलेज की बॉक्सिंग क्वीन को भी जानता हूँ, वो मुझे जरूर ट्रेन करेगी। क्या तुम जेंगजी कॉलेज की क्वीन यानी फैंग्यू को जानते हो? अ, झूठ मत बोलो। इतने में उसकी बहन कहती है कि फैंग्यू तो हमारे घर में भी आई थी, वो हमारे साथ मिलकर खेली भी थी, समझे? लेकिन वो लड़का इन पर विश्वास ही नहीं करता और कहता है कि तुमने तो एक बार यूं भी कहा था कि तुम्हारे पेरेंट्स फॉरेन में हैं, लेकिन सच तो यह है कि वो दोनों मर गए हैं। तुम दोनों हर बात पे झूठ बोलते हो तो ये बात भी झूठी होगी। तो छोटू कहता है क्या तुमने मुझे झूठा कहा? और ये कहकर छोटू उससे खूब लड़ने लगता है। तब मास्टर आकर उनको रोकता है तो वे मास्टर को सारी बातें बताते हैं। फिर मास्टर छोटू से कहता है कि अगर तुम खुद प्रैक्टिस करके बड़े कराटे चैंपियन बन जाओगे तो तुम्हें फैंग्यू का नाम यूज नहीं करना पड़ेगा। छोटू कहता है नहीं सर, मैं सच में फैंग्यू को जानता हूँ। और ये कहकर वो गुस्से में बाहर भाग जाता है। अब अगले शॉट में जियाओ फैंग को दिखाते हैं जो सुनहाओ को Movie के लिए बुलाती है, लेकिन सुनहाओ कहता है कि मुझे जरूरी काम है और मैं जा रहा हूँ। दोस्तों अब एक नई कैरेक्टर आती है जिसका नाम टिम है और उसको सुनहाओ पर क्रश होता है। दोस्तों आप लोग याद कर लीजिए कि किसको किस पर क्रश है, वरना बहुत ही कंफ्यूजन हो जाएगी।
यहाँ मिंगटैन और उसके फ्रेंड्स खाना खा रहे होते हैं, तभी फैंक्यू वहां पर आती है। सब पूछते हैं कि तुम तो कभी हमारे साथ खाना ही नहीं खाती थी और आज अचानक यहाँ कैसे आ गई? तो फैंक्यू कहती है कि मुझे भी प्रिंसिपल ने मिंगटैन को ट्रेन करने को कहा है। फिर वो बैठकर खाने लगती है और मिंगटैन से कहती है कि तुम ये वाले फूड्स खाया करो क्योंकि इनमें ज्यादा प्रोटीन होता है। और ये सुनकर मियाँ को बहुत ही जलन होती है कि ये उसको सिखा रही है। वो कहती है कि मिंगटैन को ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं है और वो शर्मा रहा है तुम्हारी बातों को सुनकर। और तभी बयूनो अपना मुंह खोल देता है और कहता है कि ये कब से शर्माने लगा, कल ही तो ये दोनों मेरे होटल में नूडल्स खाने आए थे। अब ये सुनकर तो मियाँ और जाओमी को करंट वाला शौक लगता है, यार तुम मुझे छोड़कर नूडल्स खाने चले गए। मियाँ को कुछ ज्यादा ही शौक लग जाता है। मिंगटैन सोचता है कि यार कोई इस बयूनो के मुंह पर ताला लगाओ, ये तो सब कुछ बता रहा है। फिर मिंगटैन कहता है कि नहीं नहीं, हम दोनों अलग अलग गए थे लेकिन वहां पर बाय चांस मिल गए। लेकिन बयूनो का मुंह उसके कंट्रोल में नहीं होता और वो फिर से कहता है कि तुमने तो कहा था कि फैंग्यू तुम्हें किसी चीज की ट्रीट देने आई है। और ये सुनकर मियाँ का चेहरा तो देखिए दोस्तों कैसा हो गया है। एन वक्त पर मिंगटैन को छोटू के कराटे मास्टर का कॉल आता है और वो छोटू के बारे में सब कुछ कहता है। फिर मिंगटैन तुरंत वहां से भाग जाता है। अब वो घर पर छोटू को ढूंढता है लेकिन वो कहीं पर नहीं मिलता। फिर वो उन सारी जगहों पर ढूंढता है जहां छोटू नॉर्मली जाता था। आखिर में वो ग्राउंड में जाकर भी उसको तलाशता है लेकिन उसका कहीं पता नहीं चलता। अब मिंगटैन बहुत ही घबरा जाता है कि मेरा भाई गया कहाँ। वहां दिखाते हैं तो फैंग्यू कॉलेज खत्म करके घर जाने के लिए निकल रही होती है कि तभी छोटू आ जाता है। अब फैंग्यू नहीं जानते कि मिंगटैन इसको ढूंढ रहा है, इसलिए वो पूछती है कि क्या तुम अपने भाई को ढूंढ रहे हो? वो कहते हैं नहीं नहीं, मैं तो आपसे मिलने आया हूँ। अच्छा, मुझसे मिलने आए हैं, तो ठीक है, बताइए आपको क्या चाहिए। और इस तरह वो बड़े प्यार से पूछती है। छोटू कराटे क्लास की सारी बातें उसको बताता है और कहता है कि कोई मान ही नहीं रहा कि आप मेरी फ्रेंड है, क्या आप मेरे साथ आकर उनको बता सकती हैं कि मैं झूठ नहीं बोल रहा था। और अब फैंग्यू कराटे क्लास पहुंच जाती है और कहता है कि छोटू सच में मेरा फ्रेंड है। फिर वो मास्टर से कहती है कि छोटू से गलती हो गई, प्लीज उसे माफ कर दीजिए। फिर वो छोटू से कहते हैं कि तुम मास्टर से माफी मांगो। अब वो भी माफी मांगने लगता है। तभी उसकी बहन कहती है कि उस लड़के ने छोटू को तो झूठा भी कहा था। अब फैंग्यू उस बच्चे के पास जाकर कहती है कि अब तो तुमको बिलीव हो गया ना बेटा कि छोटू सच कह रहा था। और फिर वो बच्चा एकदम क्यूटली सर हिलाता है, हाँ ठीक है। अब फैंग्यू उसको समझाती है कि अगर कोई तुमको झूठा कहे तो तुमको कैसा लगेगा, बिल्कुल वैसा ही छोटू को भी हर्ट हुआ था। ये सुनकर वो लड़का छोटू से माफी मांगता है और दोनों हाथ मिलाकर फिर से दोस्ती कर लेते हैं। अब फैंग्यू एक मार्कर से उस लड़के के हाथ में अपना सिग्नेचर भी देती है। फिर वो मास्टर से कहती है कि मुझे ये बच्चे बहुत ही अच्छे लगे और मैं महीने में एक बार आकर इनको ट्रेन जरूर करूंगी। मास्टर भी हाँ कर देते हैं और बच्चों को तो डबल खुशी हो जाती है। इतने में मिंग टैन वहां जाता है और ये सब देखकर बहुत ही खुश होता है। अब सारे बच्चे फैंग्यू का ऑटोग्राफ ले रहे होते हैं। देखा, इतनी फेमस है हमारी फैंग्यू, वो इस सिटी की सबसे एक्सपर्ट एमएमए बॉक्सर है और इसीलिए सब उसे बॉक्सिंग क्वीन के नाम से जानते हैं।
वहां सुनहाओ और जाओमी के पापा बैठकर बातें कर रहे होते हैं। जाओमी के पापा सुनहाओ को अपनी स्पेशल टिप देते हैं, जिसको उन्होंने आज तक किसी से भी शेयर नहीं किया था। सुनहाओ को अपने बॉक्सिंग मूवमेंट सिखाने के लिए जाओमी के पापा ने तीन कंडीशन बताए थे। पहली कंडीशन तो यह है कि सुनहाओ को जाओमी से प्यार करना होगा, और यही उनकी सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन थी, क्योंकि वो जानते हैं कि सुनहाओ दिल का बहुत ही अच्छा है। लेकिन सुनहाओ उस कंडीशन को रिजेक्ट कर देता है और कहता है, इस कंडीशन के बिना आप मुझको मूवमेंट्स नहीं सिखाएंगे क्या? अब पापा शौक होकर पूछते हैं कि क्या तुम जाओमी को पसंद नहीं करते? सुनहाओ कहता है कि ऐसी बात नहीं है, एक्चुअली आपके कहने से पहले ही मुझे वो पसंद आ गई थी। और तो फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि बहुत दिन पहले सुनहाओ लेट नाइट साइकिलिंग कर रहा था, तब जाओमी जी जान से अपनी प्रैक्टिस कर रही थी और इतनी देर रात सिंसियरली से प्रैक्टिस करते देखकर सुनहाओ बहुत ही इंप्रेस हो गया था और उस पल से ही वो जाओमी से प्यार करने लगा था। इतना अच्छा और सच्चा लड़का अपनी बेटी के लिए पाकर पापा बहुत ही खुश होते हैं। इतने में जाओमी आकर पूछते हैं कि तुम फिर से पापा से ट्रेनिंग लेने आ गए? ओके पापा, मैं रनिंग प्रैक्टिस के लिए जा रही हूँ। अब उसके पापा सुनहाओ को भी साथ ले जाने के लिए कहते हैं। अब जाओमी ना चाहते हुए भी सुनहाओ को अपने साथ लेके जाती है। वह मियाँ मिंगटैन को ढूंढ रही होती है जो अचानक ही कैफेटेरिया से भाग गया था, लेकिन फिर भी उसे तसल्ली होती है कि मिंगटैन अकेला ही कहीं गया होगा और वो फैंगी उसके साथ नहीं गई होगी। अब उसी वक्त फैंगी और मिंगटैन उसके भाई बहन के साथ घर जा रहे होते हैं। तब वहाँ एक नया हॉट डॉग शॉप खुली होती है जहाँ सौ हॉट डॉग फ्री में दे रहे होते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक गेम खेलकर जीतना होगा। और ये अनाउंसमेंट सुनकर दोनों बच्चे वहाँ भाग जाते हैं क्योंकि हॉट डॉग्स उनका बहुत ही फेवरेट होता है। अब मिंगटैन और फैंग्यू भी वहां पर जाते हैं। वहां लोगों की बहुत भीड़ लगी होती है क्योंकि ऐसे गेम्स तो सभी खेलना चाहते हैं। और शॉप ओनर कहती है कि दो लोगों को मिलकर ये गेम खेलना होगा। दोनों बच्चे हाथ उठाते हैं, लेकिन ओनर कहती है कि ये सिर्फ 18 साल से ऊपर वालों के लिए है। अब इन बच्चों के खातिर मिंगटैन और फैंग्यू को गेम खेलना पड़ता है। गेम यह है कि एक बाउल में आटा होगा और उसमें कुछ बॉल्स होंगे, इनको फूंक मारकर उन बॉल्स को बाहर निकालना होगा। और अब गेम शुरू होता है और दोनों बॉल के अंदर फूंकने लगते हैं। सारा आटा इनके मुंह पर लग जाता है और बीजीएम भी तेज हो जाता है। और फिर बहुत कोशिश करने के बाद आखिर में वे आखिरी बॉल को बाहर करके गेम जीत जाते हैं और फिर ये हॉट डॉग्स के मजे ले रहे होते हैं। अब वहां से निकलकर फैंग्यू और मिंगटैन एक दूसरे के चेहरे से आटा साफ कर रहे होते हैं और मिंगटैन मन ही मन सोचता है कि ये बाहर से जितनी हार्ड दिखती है दिल से उतनी ही सॉफ्ट है। दोनों बच्चे जूस पी रहे होते हैं। छोटी कहती है कि जल्द ही ये दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बनने वाले हैं। इस पर छोटू को बड़ा ही गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि ऐसा कभी नहीं होगा। फिर वो भागकर उन दोनों के बीच में खड़ा हो जाता है और कहता है कि बॉक्सिंग क्वीन जी, मैं भी ट्रेनिंग ले रहा हूँ और बहुत ही जल्दी बड़ा भी हो जाऊंगा, फिर तो मैं अपने भाई से भी ज्यादा हैंडसम और स्ट्रांग बन जाऊंगा। अब मिंगटैन उसका मुंह बंद कर देता है, लेकिन फैंग्यू को बहुत ही हंसी आ जाती है कि कितना क्यूट बच्चा है। अगले शॉट में सुनहाओ और जाओमी रनिंग प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। इनका टारगेट है इस पहाड़ के ऊपर तक जाकर वापस लौटना। सुनहाओ भागने में बहुत ही चैंपियन होता है और जाओमी को पीछे छोड़ ही देता है, लेकिन वो भी हार नहीं मानती और उससे आगे जाती रहती है। अब आखिर दोनों पहाड़ के ऊपर पहुंच जाते हैं। सुनहाओ जाओमी को पानी देता है और वो पूरी बोतल खत्म कर देती है। जाओमी पूछती है कि क्या तुम पापा के साथ डेथ स्ट्राइक वाला मूवमेंट सीख रहे हो? हाँ, सीखने की कोशिश तो कर रहा हूँ। तुम अपने पापा से क्यों नहीं पूछती?
अरे पूछा तो था, लेकिन उन्होंने मुझे सिखाने से इनकार कर दिया, क्योंकि मुझे गुस्सा बहुत आता है। और पापा सोचते हैं कि अगर मुझे डेथ स्ट्राइक सिखा दिया तो मैं मैच के दौरान अपने अपोनेंट पर उसको यूज करूंगी और उसकी मौत भी हो सकती है, और इसीलिए वो मुझको नहीं सिखा रहे हैं। लेकिन तुम भी गुस्से वाले हो, इसलिए तुम्हें भी पापा नहीं सिखाएंगे। अब इस पर सुनहाओ कहता है कि तुम्हारे पापा मुझको सिखाने के लिए राजी हो गए हैं, और ये सुनकर जाओमी को तो और भी गुस्सा आता है। अब सुनहाओ कहता है कि चलो नीचे चलते हैं। जाओमी कहती है कि अभी अभी तो ऊपर आए और तुम कह रहे हो नीचे चलो, क्या तुम कभी थकते नहीं? फिर वो सुनहाओ को जंगल के शॉर्टकट से नीचे लेके जाती है। वो पूछता है क्या तुम रास्ता जानती हो? अरे डरो मत, मुझे सारे रास्ते पता है। यह कहकर वो आगे जाती है, लेकिन कुछ ही देर में उसकी गर्दन पर एलर्जी होने लगती है। सुनहाओ कहता है कि तुम्हें जरूर किसी इंसेक्ट से एलर्जी है, हमें सीधे रास्ते से जाना चाहिए था। अब वहां मिंगटैन को दिखाते हैं जो बयूनो के होटल में पार्ट टाइम जॉब कर रहा है। तब मियाँ आती है। दरअसल बयूनो और मियाँ के बीच एक एग्रीमेंट होता है कि मिंगटैन को मियाँ के साथ हुकअप करने में बयूनो मियाँ की मदद करेगा और बयूनो को फेंग्यू के साथ हुकअप करने में मियाँ बयूनो की मदद करेगी। आई बात समझ में? इसे कहते हैं गिव एंड टेक पॉलिसी। तब वहां अकड़ू आ जाता है और मिंगटैन के पास जाकर बैठ जाता है। बयूनो और मियाँ आकर डांटते हैं कि तुम्हारी गुंडागर्दी यहाँ पर नहीं चलेगी। अब अकड़ू कहता है कि मैं तो एक कस्टमर हूँ और मेरा खाना तो मिंगटैन ही लाएगा। अब इसके बाद बयूनो कुछ कह नहीं पाता। मिंगटैन भी कह देता है कि इसे मैं संभाल लूंगा, तुम जाकर अपना काम करो। अब अकड़ू मिंगटैन से टेबल साफ करवाता है। तब मिंगटैन पूछता है कि आप क्या लेंगे, क्या तुम्हारे पास मेन्यू कार्ड नहीं है? जाओ और मेन्यू कार्ड लाओ। फिर मेन्यू कार्ड देखकर वो हर आइटम को ऑर्डर करने लगता है। जब मिंगटैन आइटम्स नोट कर लेता है तो अकड़ू कहता है कि वो सब मुझको नहीं चाहिए, और अब मिंगटैन सब कुछ काट कर दोबारा ऑर्डर लिखता है और इस तरह वो अकड़ू कई बार करने लगता है और मिंगटैन को परेशान करते रहता है। इतने में मी और बयूनो फिर आकर पूछते हैं कि आखिर तुमको चाहिए क्या? अकड़ू अकड़ कर कहता है कि तुम दोनों चले जाओ वरना सारे कस्टमर्स को यहाँ से भगा दूंगा। और फिर भी वो दोनों कुछ कर नहीं पाते। फिर वो अपना ऑर्डर देता है और मिंगटैन बहुत ही शांत होकर सब कुछ नोट करता है। फिर उसका सारा ऑर्डर लाकर रख देता है। अब अकड़ू कहता है कि है, है मुझे सब नहीं चाहिए और इसका बिल भी मैं नहीं दूंगा, तुम ही पे कर लेना, ठीक है? मैं तो यहाँ तुम्हारी अकड़ कम करने आया था, उस दिन तो तुम बहुत ही भड़क रहे थे ना, असली गेम तो अब शुरू होगा। इस तरह वो मिंगटैन को टॉर्चर कर रहा होता है। मियाँ और बयूनो उस पर चिल्लाते हैं और वो कहता है कि ऐसे होटल में तो मैं कभी खाना नहीं खाऊंगा, मैं तो यहाँ मिंगटैन से बदला लेने आया था। एन वक्त वहां पर सुनहाओ आता है और उसको देखते ही अकड़ों के हाथ पैर कांपने लगते हैं। और दोस्तों इसी के साथ ये एपिसोड यहाँ पर खत्म होता है। दोस्तों अगले एपिसोड के लिए तैयार रहिए और ये सीरीज आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और channel को सब्सक्राइब अभी कर दें। और दोस्तों कमेंट्स में ये जरूर बताइएगा कि आपको इस सीरीज में सबसे ज्यादा पसंद क्या आया और इतनी पसंद क्यों आ रही है। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ले good bye and peace and finally thanks for watching.